Good evening to all. Good evening बच्चों। क्लास लाइव हो चुकी है, आप लोग भी लाइव हो जाइए, फटाफट क्लास को ज्वाइन करिए। As I can see here, Sona very good evening, Priyanka good evening. <clears throat> So कैसे हैं सब बच्चे, how are you and how is your study going on? तो बच्चों स्टडी कैसी चल रही है आपकी? जी Reena very good evening, Priyanka good evening बच्चों, सीमा वेरी गुड इवनिंग, जी Pinky very good evening. So बच्चों चलिए अपने वर्क को स्टार्ट करते हैं। आज की फिर से हम प्रैक्टिस लेते हैं बेस्ड ऑन मिल्टन। तो मिल्टन पे हम एक अच्छी सी प्रैक्टिस को स्टार्ट करते हैं। जी all right, that's great Priyanka. तो बच्चों चलिए हम यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन आपका है, from 12 years of age I hardly ever left my studies और वेंट टू बेड बिफोर मिडनाइट। मतलब कहने का यह है कि अपने 12 साल की एज से मैं शायद ही मैंने अपनी स्टडी को छोड़ा है और मैं मिडनाइट से पहले अपने वर्क पे बेड पे गया हूं। तो ये किसका स्टेटमेंट है? Whether this is the statement of Milton, क्या बच्चों ये मिल्टन का स्टेटमेंट है या फिर ये शेक्सपियर का स्टेटमेंट है, वर्ड्सवर्थ, या फिर नन ऑफ दिस? तो आप किसका आंसर करेंगे? जी Seema and Priyanka has answered A. Ji Sabiya very good morning, good evening. जी बच्चों बिल्कुल सही है शिवा, एग्जैक्टली रीना, सीमा बिल्कुल सही है बच्चों। तो आंसर हमारा क्या जाएगा यहाँ पे? ए, मिल्टन। तो देखेंगे मिल्टन कितने, यानी कि आप देखो अपनी स्टडीज के लिए भी बच्चों उसको फिट कर सकते हैं। फ्रॉम 12 इयर्स ऑफ एज, तो कोई भी एज जो भी आपकी है वहां से फिक्स कर ले। I hardly ever left my studies और went to bed before midnight. Midnight का मीन्स बच्चों कितना होता है? 12 ओ क्लॉक, है ना, 12 ओ क्लॉक। तो रात के 12 बजे तक आपको जम के स्टडी करनी ही करनी है, और मैं जानता हूं बहुत सारे बच्चे लगातार करते हैं। एग्जैक्टली जी महिमा बिल्कुल ठीक है, Shiva, Reena, Aarti, Sabiya, Divya very good, good evening बच्चों। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। From 1632 to 1638 Milton continued his studies at, तो कहां पे इन्होंने अपनी स्टडी को कंटिन्यू किया था? बॉस्टन में, हॉर्टन में, ब्रैडस्ट्रीट में या नन ऑफ दिस? तो सब बच्चे आंसर करें, क्या आंसर जाएगा हमारा? <clears throat> हाँ जी प्रियंका ने बी आंसर दिया है, सबिया बी आंसर कह रही है। Okay, Reena, Horton, Shiva B, all right Pawan, बिल्कुल सही बच्चों, ये करेक्ट आंसर आपका हो गया है। तो आंसर बच्चों हमारा यहाँ पे क्या जाएगा, बी, होर्टन। मैंने कल आपको बताया था कि इन 1621 ही हैड रीच टू हॉर्टन। हॉर्टन क्या है, वहां पे एक छोटा सा विलेज है ना, अब very less population was there. तो इस विलेज में जाके, छोटे से विलेज में जाके लगातार रहे थे और उन्होंने अपने वर्क को लिखा था। तो his studies had been continued from 1632 to 1638 in this Horton village. Getting everyone? तो आंसर बच्चों बिल्कुल सही है, बी जाएगा आपका यहाँ पे, करेक्ट बात। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। Which two poems of Milton are companion pieces? कितना बढ़िया क्वेश्चन है, कंपेनियन पीसेस कह रहे हैं वो इसको, कंपेनियन पीसेस। तो बच्चों बताओ कौन सी है? El Allegro, second Penseroso, Paradise Lost, Paradise Regained, Comus and Lycidas, या फिर नन ऑफ दीज। किस क्या आंसर करेंगे आप? ओके, प्रियंका ने कहा है थ्री का बी है आंसर, रजनी ने ए कहा है, ओके, सोना ए कह रही है, शिवा ए कह रहे हैं, ज्यादातर बच्चे ए कह रहे हैं, Mahima, Reena, Pawan, Pinky, Seema, okay done जी रजनी बिल्कुल सही है बच्चों। आंसर अगर आप देखेंगे तो आपका क्या जाएगा, ए जाएगा। देखो कंपेनियन पोएम्स का मीन्स यहाँ पे क्या है, कंपेनियन का मीन्स है वो साथ साथ आई, एक दूसरे को अफेक्ट करती है, जैसे मतलब एक तरह से टर्म के रूप में इनको दिया गया है। एल एलिग्रो का मीन्स है हैप्पी मैन, एल एलिग्रो का बच्चों मीन्स क्या है, हैप्पी मैन, मतलब ये पर्सन बड़ा हैप्पी है। लेकिन सेकंड पेनिसोरोसो का मीन्स है thoughtful, thoughtful man, T H O U G S T, thoughtful man. तो ये मैन कैसा है हमारा, थॉटफुल है। गेटिंग एवरीवन? तो थॉटफुल मैन हम यहाँ पे आंसर देंगे। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जी बच्चों बिल्कुल ठीक है, ट्विंस पोएम है, एग्जैक्टली सोनम। तो बच्चों आगे हम आते हैं और क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट को देखते हैं। The little, the little of El Allegro and second Penseroso are, ये लिटिल नहीं टाइटल है बच्चों, जो टाइटल है हमारा उसकी यहाँ पे बात की गई है। तो title of T I T L E, the title of El Allegro and पैसे कहां से लिया गया, माइक्रोबायोलॉजी से, माइकोलॉजी से या म्यूजिकोलॉजी से या फिर नन ऑफ दीज। फोर का सी आंसर कह रही है महिमा, ओके ठीक है। रजनी, रजनी बफरिंग की प्रॉब्लम दिख रही है आपको, एक बार चेक कर लेते हैं बेटा, वैसे बफरिंग होनी नहीं चाहिए। जी रीना बिल्कुल ठीक है, Seema, Sona, Rajni exactly it is musicology, बिल्कुल ठीक है रूबी। तो बच्चों आंसर हमारा क्या जाएगा, it is D for Delhi, none, oh sorry it is C musicology. तो म्यूजिकोलॉजी को अब आप देखो कैसे आप सही आंसर को, अच्छा ठीक है नो बफरिंग, कैसे आप सही आंसर को माइक्रोबायोलॉजी, देखो माइक्रोबायोलॉजी आप पढ़ते हैं, माइकोलॉजी अगर हम देखें तो ये भी किससे रिलेटेड है, टिश्यूज एटसेट्रा से, माइकोलॉजी फंगस वगैरह से। और अगर म्यूजिकोलॉजी देखेंगे आप तो ये किससे रिलेटेड है बच्चों, म्यूजिक से। और बेसिकली इन दोनों पोएम की अगर हम बात करें, एल एलिग्रो सेकंड पेनिसोरोसो, ये म्यूजिकोलॉजी पे बेस्ड है। करेक्ट एवरीवन? जी वाशु वेरी गुड इवनिंग।
नाउ इज ओके, ठीक है। द मीनिंग ऑफ सेकंड पेनिसोरोसो, बच्चों अभी अभी मैंने बताया आपको, तो बताओ क्या है? Thoughtful man, happy man, romantic man या फिर इडियो, आ, आ, इडियोटिक मैन। तो क्या आंसर करेंगे आप सेकंड पेनिसोरोसो का यहाँ पे? हाँ जी, तो क्या बच्चों आंसर बनेगा आपका? Whether it would be thoughtful man, happy man, romantic man, देखो चीज रोमांटिक या इडियोटिक। फाइव का डी आंसर जाएगा, idiotic man. Okay Priyanka, Mahima A कह रही है, प्रियंका ए, ठीक है जी, वासु, शिवा, पिंकी ए। तो बच्चों आंसर इसका ए है। अगर आप सेकंड पेनिसोरोसो की बात करें तो ये थॉटफुल मैन के का मीनिंग जाता है, यानी सेकंड पेनिसोरोसो यहाँ पे क्या है, basically thoughtful man. Getting everyone? और इस थॉटफुल थॉट में जब रहता है ह्यूमन बीइंग तो कैसा हो जाता है, मिलनकॉलिक। तो बच्चों मिलनकोलिक भी यहाँ पे है, ही इज ऑल्सो मिलनकॉलिक। तो मिलनकोलिक या फिर थॉटफुल आप इसे कहेंगे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, कितना अच्छा क्वेश्चन है। El Allegro, El Allegro after banishing the spirit loathed melancholy welcomes the goddess of mirth. तो ये क्या कह रहा है कि मतलब after banishing the spirit, spirit को बेनिश करके लोथ्ड विद मिलनकली, जिसको जो मिलनकली से बे-, अ, भरी हुई थी, welcomes the goddess of mirth. मतलब मिर्थ अगर बच्चों मैं कहूं तो मिर्थ का मीन्स होता है खुशी, हैप्पीनेस। मिर्थ का मीन्स क्या होता है, खुशी से। और बच्चों मिलनकली अगर आप कहेंगे तो इसका मीन्स दुख से होता है, दुख से या फिर मतलब झंझट से, फसाद से, ग्लूम से। तो इसको हटा के वो मिर्थ की गोडेस को वेलकम करते हैं। तो बच्चों मिर्थ की गोडेस कौन है, भी कहा जाता है क्या? फैमिली मैन तो नहीं कहते हैं सीमा। तो बच्चों क्या ये यूरो, अ, यूफ्रोसाइन है, माया है या फिर वीनस है, या none of these? All right, बिल्कुल ठीक है। रूबी, रजनी, आरती, शिवा, वासु, शिवा, बहुत सही, सभी ने करेक्ट आंसर दिया है बच्चों, यूफ्रोसाइन। तो आपको ध्यान रखना है कि the time we would be talking about goddess of mirth, तो गोडेस ऑफ मिर्थ और कोई नहीं बल्कि कौन है, यूफ्रोसाइन। तो it is Euphrosyne who is called the goddess of mirth. Question number next पे आते हैं बच्चों। सेकंड पेनिशरोसो आफ्टर बेनिशिंग डेल्यूडिंग जोज, है ना, वेलकम्स द गोडेस ऑफ। तो यहाँ पे क्या कहा गया, सेकंड पेनिशरोसो की कंडीशन बनती है कि वो बेनिशिंग करता है डेल्यूडिंग जोज को, तो वो किसको वेलकम करता है, किस गोडेस को वेलकम करता है? आंसर करेंगे सब बच्चे। अच्छा, सेवन का ए कह रहे हैं आप, ओके, सेवन का बच्चों आप ए कह रहे हैं। सीधी सी बात है, दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। यानी बच्चों अगर हम बात करें एल एलिग्रो की, ये मिलनकली को हटाता है और किसको लाता है, मिर्थ यानी खुशी को। जबकि सेकंड पेनिशरोसो जो कि थॉटफुल मैन है वो जोइस को हटाएगा, डेल्यूडिंग जोइस को, और क्या लाएगा, welcomes the goddess of melancholy. तो मिलनकली अगेन, अगेन आप देखेंगे क्या होता है, दुख में, दुखी दुखी सा, ग्लूम ग्लूम सा। बात समझ में आ रही है सब बच्चों को? तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। In Paradise Lost book first Satan is compared to. बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन है बच्चों। सब बच्चों को पता है कि पैराडाइज लॉस्ट एक ऐसा, अ, एपिक था, ब्लैंक वर्स में लिखा गया था। सबसे बड़ी बात क्या थी, ब्लैंक वर्स में बच्चों लिखा गया था इसको।
और ये क्या था, लेंथिएस्ट था उस समय का, यानी हम इसमें देखें तो कितनी लाइंस आती है हमारी, 10,000 अराउंड 500, और ये कितनी 12 बुक्स में लिखा गया था। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि इसको हम कहते हैं मीडियस रेस। कितने बच्चे हैं जो इस वर्ड को जानते हैं मीडियस रेस? मीडियस रेस का मीन्स होता है जो बीच से शुरू होता है, इन बिटवीन से शुरू होता है, मिड से शुरू होता है। मिड से शुरू होने का मीन्स बच्चों क्या है कि पैराडाइज लॉस्ट की जो फर्स्ट बुक है उसमें सेटन को ही इंट्रोड्यूस किया गया है, यानी कि सबसे पहला इंट्रोडक्शन किसका जाता है बच्चों, सेटन का। तो इसको क्या कहा गया है यहाँ पे, एग्जैक्टली बिल्कुल सही आंसर देने हैं किरण, शिवा, महिमा, रेखा, सीमा, ऑल राइट बच्चों, जी वासु। तो ये बच्चों डी आंसर है, लेवियाथन। और लेवियाथन अगर आप जानते हैं तो इसका मीन्स होता है बहुत बड़ा राक्षस, अ डेविल, अ ह्यूज डेविल। तो ये ह्यूज डेविल बेसिकली क्या है, लेवियाथन। तो इसका इंट्रोडक्शन सबसे पहले दिया गया है। और बच्चों मैं बता दूं आपको, सेटन को, सेटन को बेसिकली स्टार्टिंग में क्या कहा जाता है, लूसीफर। कितने बच्चे जानते हैं इस इंफॉर्मेशन को कि he is called Lucifer at the very first, लेकिन जब वो फॉलन हो जाता है तो उसे सेटन कहते हैं, है ना। और सेटन यहाँ पे एलिगोरिकली किसको शो करता है बच्चों, मिल्टन को शो करता है, है ना। जिस तरह से मिल्टन अपनी राइटिंग से, अपनी लिटरेचर से लोगों को इंसाइट करते हैं, लोगों को नॉलेजेबल बनाते हैं, the same case is about the Satan. Satan भी अपने इलोक्वेंट भाषण से या रिटोरिक भाषण से, रिटोरिक स्पीच से लोगों को क्या करता है, उनके अधिकार दिलाने की बात करता है। यही सेटन की यहाँ पे कहानी है। तो पैराडाइज के बुक फर्स्ट में हम बच्चों बात करते हैं सेटन, जबकि मजेदार इस मीडियस रेस की बात देखो, पहली बुक में सेटन को दिखाया गया, जबकि सेटन यहाँ पे क्या है, एंटागोनिस्ट। लेकिन मीडियस रेस का मतलब है कि बुक फोर्थ में जाके बच्चों, कौन सी बुक में, बुक फोर्थ में जाके हम सबसे पहले किसको इंट्रोड्यूस करते हैं, एडम एंड ईव को, एडम एंड ईव को। जबकि according to Milton Adam was the hero of this work. वो कौन है यहाँ पे बच्चों, प्रोटागोनिस्ट है। तो Adam is the protagonist in this particular work. बात समझ में आ रही है सब बच्चों को? तो ये बच्चों आपको ध्यान में रखना है। हाँ जी बिल्कुल ठीक है वासु, ऑल राइट बच्चों, लूसीफर ये ठीक है रजनी, सभी बच्चे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 कहता है Satan can seduce man but on himself he will have. तो बताएँगे सब बच्चे क्या करेगा, treble confusion wrath and vengeance, या फिर he will have confusion wrath and vengeance, या five fold confusion wrath and vengeance, या नन ऑफ दीज। तो बच्चों क्या आएगा आंसर 9 नंबर का? ओके रजनी प्रियंका ए कह रही हैं, हीरो कैसे मानेंगे सेटन और एडम? जी रीना मैं अभी इसको डिफाइन करता हूं बेटा। तो आंसर बताएँगे सब बच्चे क्या आएगा यहां पे। हाँ जी तो बिल्कुल सही है आंसर बच्चों आपका ए जाएगा यहाँ पे। तो ए यहाँ पे आंसर जाता है आपका treble confusion, wrath and vengeance, है ना, वेंजियंस बदला, रेथ गुस्सा और कंफ्यूजन आप जानते हैं। तो क्लियर है बात, ये बात बनती है। अब जैसे बच्चे आप लोग पूछ रहे हैं इसके बारे में, मैं आपको बता देता हूं, very interesting question from somebody. देखो इसमें क्या पूछा गया, आप पूछ रहे हैं कि यहाँ पे क्या सेटन है, क्या सेटन यहाँ पे हीरो है या फिर एडम यहाँ पे हीरो है। तो बच्चों मिल्टन ने जो लिखा है उसमें तो एडम ही हीरो है। उसका सबसे बड़ा कारण क्या है कि एडम डेलिबरेटली उस, अ, फॉरबिडन फ्रूट को खाता है जब वो देखता है कि ईव ने खा लिया है और ईव पूरी तरह से करप्ट हो चुकी है, यानी कि ईव को बाहर फेंक दिया जाएगा गार्डन ऑफ ईडन से, तो ये उसको छोड़ना नहीं चाहता, इसलिए ये भी खा लेता है कि जो होगा दोनों के लिए होगा। तो एक तरह से ये अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस कर रहा है, है ना। और सेक्रीफाइस करने का मतलब है कि क्या बन जाएगा, हीरो यहाँ पे, है ना, हीरोइन के लिए अपनी जान को दे रहा है। लेकिन बच्चों ये बात Milton and some other writers की है। The time we come to T S Eliot, या बच्चों हम बात करते डी एच लॉरेंस की, या हम बात करते वर्जीनिया वुल्फ की, या हम बात करते अदर्स की, वो सबके सब कैसे हैं, they all are, they all are who criticise him for this. और क्रिटिसाइज कैसे करते हैं कि एडम यहाँ पे बेवकूफी की कंडीशन शो करता है कि जब उसे पता था, when he was aware about the, uh, sin he is going to commit, उसने गड़बड़ क्यों की, उसने गलत क्यों किया। तो ये सब के सब सेटन को यहाँ पे क्या मानते हैं, जितने भी क्रिटिक्स हैं बच्चों ये सब के सब सेटन को ही यहाँ पे हीरो मानते हैं। तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। हाँ, Satan is a devil party, बिल्कुल सही है, तो कही गई है बात, लेकिन वो बच्चों वहां पे माना गया है उन, अ, स-, अ, क्रिटिक्स के द्वारा that he is the, he is the hero here. समझ में आ गई बात? तो दोनों ही में कंफ्यूजन है और दोनों पे ही एक लगातार डिबेट जारी है। तो बच्चों आपने क्वेश्चन देखा 9 का, Satan can seduce man but on himself he will have treble confusion, wrath and vengeance. Correct everyone? Question number next पे आते हैं, who was next to Satan. बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। तो बच्चों सेटन के बाद में कौन था? अगर आप जानते हैं, before, before the son of God Satan was very clear close to the God. लेकिन इसके बाद में कौन आता था? एबेल आता था, कैन आता था, मोलोक आता था, या बच्चों आता था बील्जेबब। किसको आंसर करेंगे आप? ओके, 10 का डी, बिल्कुल महिमा, रूबी, सबिया बिल्कुल सही है बच्चों, आरती, रीना वेरी गुड। तो ये करेक्ट आंसर जाएगा बच्चों आपका बील्जेबब। तो Beelzebub is the character who is next to Satan, ये सेटन के नेक्स्ट है, करेक्ट बात होगी जी। किरण बिल्कुल ठीक है, वासु, अनिरुद्ध, मेहनाज बिल्कुल ठीक है, फातिमा गुड, ठीक है जी बच्चों। अगले क्वेश्चन को देखते हैं। Moloch, Moloch is the horrid king.
Besmeared with blood of, ये मतलब किसके ब्लड से सना हुआ है या भरा हुआ है? तो इसमें क्या लिखा है? Moloch. Moloch is the horrid king besmeared with blood of, तो किसका ब्लड है? Human sacrifice, animal sacrifice, ghost या फिर नन ऑफ दिस. तो बच्चों आंसर करेंगे सब लोग, किसके ब्लड से? हाँ ओके ओके, 11 का ए महिमा कह रही है, ओके ठीक है प्रियंका वेरी गुड जी, कामरान वेरी गुड इवनिंग। हाँ जी रूबी बिल्कुल सही है बच्चों, ये ह्यूमन सेक्रीफाइस है। तो मोलोक भी आप यहाँ पे क्या पन-, पाते हैं, एक कैरेक्टर को पाते हैं, तो मोलोक ह्यूमन सेक्रीफाइस के ब्लड से पूरी तरह से डन है। ठीक है बच्चों, तो आंसर हमारा क्या बन गया यहाँ पे ए। क्वेश्चन नंबर 12 पे आते हैं और 12 कहता है हुज वाउंड, किसका वाउंड या घाव allured the Syrian damsels to lament his fate. क्या वो बच्चों थेमस का था या फिर मोलोक का था, मोलांग का था या फिर एबेल का या नन ऑफ दीज। तो आंसर करें सब बच्चे, क्या आंसर बनेगा आपका यहाँ पे? हुज वाउंड, जी बिल्कुल ठीक है, ऑल राइट, हाँ जी, तो ये बच्चों ए आंसर जाएगा। Whose wound allured the Syrian damsels to lament his fate, ये था थैमनस। तो थैमस का, थैमस का वाउंड ही एल्योर करता है सीरियन डेमसेल्स को लेमेंट करने के लिए, रोने के लिए उसके फेट को। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, who came last in the line of fallen angels. बच्चों आपको पता है कि जो एंजल्स थे यहाँ पे, आ, हमारे पैराडाइज लॉस्ट में, तो कुछ एंजल्स तो ऐसे थे जो किसके साथ में थे, गॉड के साथ में, गॉड द फादर, और कुछ एंजल्स ऐसे थे जो सैटन की तरफ थे। सैटन वाले सारे एंजल्स बच्चों कहलाते हैं फॉलन एंजल्स, उनको हम क्या कहते हैं, फॉलन एंजल्स। और जो गॉड की तरफ थे वो गॉड के वफादार थे। तो ये कहता है कि इस लाइन में फॉलन एंजल्स में सबसे लास्ट में कौन आता है, तो सब बच्चे आंसर करेंगे 13 का ए कह रहे हैं आप, ओके, इसका मतलब बेलियाल आप कह रहे हैं। जी बच्चों बिल्कुल सही आंसर जा रहा है आपका, इट इज बेलियाल। तो बेलियाल कौन था, फॉलन एंजल्स में सबसे लास्ट में आता है बच्चों। करेक्ट एवरीवन, बिल्कुल सही आंसर जा रहे हैं, बहुत सारे बच्चे करेक्ट आंसर कर रहे हैं। Kiran, Aarti, Sona, Rajni, Ruby, Shiva, very good बच्चों। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, he is associated with lust and violence, he resigns in courts and places, palaces, who he is, वो कौन है, मोलोक है, बेलियाल है या फिर अदर है बच्चों? आंसर करेंगे सब लोग जी। तो क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर बच्चों क्या बनेगा आपका, आंसर कीजिए फटाफट। डी कामरान कह रहे हैं none of these, okay okay ठीक है। 14 का सी रूबी ने कहा है, Ekta good evening, very good evening, Mahima ने सी कहा है, सी ज्यादातर बच्चे कह रहे हैं, सीमा, रीना, सोना, महिमा वेरी गुड जी, किरण बिल्कुल ठीक है, मेहनाज ये बच्चों सी जाएगा आंसर आपका। मतलब सीधी सी बात है कि associated with love, lust and violence, तो लस्ट एंड वॉयलेंस से कौन जुड़ा हुआ है? ये हमारा बेलियाल है। तो बेलियाल को आप यहाँ पे बच्चों ध्यान रखेंगे। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, when night darken the street then wander forth the sons of Belial flown with insolence and wine, where do these line appear? कहां पे अपीयर होती है? कॉमर्स में, पैराडाइज रीगेन्ड में या बच्चों पैराडाइज लॉस्ट में? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। 15, तो 15 का आंसर करेंगे सब बच्चे। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर करेंगे आप लोग। सोना ने ए कहा है, आरती ए, रीना ए, महिमा ए, ओके ठीक है। ज्यादातर बच्चों ने ये आंसर दे दिया, तो बिल्कुल बात सही है। और बच्चों मजेदार बात यह है कि ये जो लिखा ना पे, यहाँ पे लिखा है forth the sons of Belial, Belial flown with insolence and wine, ये भी क्वेश्चन बनता है। ये जो सन्स ऑफ बेलियाल यहाँ पे शो किया गया है, यहाँ पे बेसिकली बच्चों किसको, राइटर्स को शो किया गया है। जो राइटर्स थे वहां पे, है ना, अ, चार्ल्स फर्स्ट के टाइम के, उन सबको यहाँ पे कैसे शो किया गया, सन्स ऑफ बेलियाल। आपने देखा कि बेलियाल कौन था, बेसिकली वॉयलेंस एंड लस्ट पे based, violence and lust was there with them. तो इसका मतलब है कि कैसा नेगेटिव कैरेक्टर है बच्चों। तो नेगेटिव कैरेक्टर होने का मींस क्या बना, आंसर हमारा क्या बना यहाँ पे, ए, पैराडाइज लॉस्ट में ये चीजें आती हैं। Correct everyone. Question number next देखते हैं, why do the hospitable door is gibeth expose a matron? बताइए क्या स्पेलिंग सही है, एक बार चेक कर लेते हैं बच्चों, is the spelling correct और नॉट? जी, गिबिया एक्सपोज अ मैट्रन, ये बात बिल्कुल सही है आपकी। हाँ जी, आंसर करेंगे सब बच्चे। मतलब जो हॉस्पिटेबल डोर है वो गिबिया, अ, इन गिबिया वो एक्सपोज किसको करता है, एक मैट्रन को। 16 का सी आंसर दे, to avoid worse rape. Okay बिल्कुल सही है बच्चों। So it just wanted to avoid the worse rape, ये वर्स रेप को एक तरह से अवॉइड करना चाहता था, इसी वजह से वहां पे क्या मिलता है आपको, मैट्रन। करेक्ट बात है जी, रूबी बिल्कुल ठीक है, रीना, महिमा, सीमा, किरण, आरती, रजनी, वेरी गुड बच्चों। तो आंसर हमारा क्या जाएगा 16 का, सी जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों, 17, क्वेश्चन नंबर 17, for this intern infernal pit shall never hold celestial spirits in bondage, where do these line appear? ये लाइन कहां पे अपीयर होती हैं, सब बच्चे आंसर करेंगे। वाई, अ, अगला क्वेश्चन क्या है आपका, 17 का डी आप कह रहे हैं, ओके ठीक है, ऑल राइट बच्चों, ओके गुड आरती, सोना, डी आंसर कर रहे हैं सब बच्चे, यानी कि पैराडाइज लॉस्ट सब बच्चे कह रहे हैं, ठीक है जी, ठीक है, बहुत अच्छे, वारती, सोना, महिमा, रूबी, रजनी, रीना, किरण बहुत अच्छे, ये बिल्कुल सही है बच्चों। अगर हम इस क्वेश्चन को देखें, सेंटेंस को, स्टेटमेंट को देखें, for this infernal pit shall never hold celestial spirits in bondage, तो ये लाइन हमारी कहां पे आती है? पैराडाइज लॉस्ट में। करेक्ट बात है जी शिवा, बिल्कुल सही है। Kiran, Reena. Question number next पे आते हैं बच्चों, 18 नंबर, let none admire. Question क्या है बच्चों आपका? Let none admire that riches, that riches grow in hell, that soul may best deserve the precious bane. कहां पे आती हैं ये lines? So let none admire, ये बच्चों हमारी लाइन कहां पे आती है? क्या ये पैराडाइज लॉस्ट में है, पैराडाइज रिगेन्ड में है, या बच्चों ये कॉमर्स में है, या फिर लिसिडेस में है? 18 का ए आंसर दिया है रूबी ने, महिमा ने। Okay Reena very good, Preeti बिल्कुल ठीक है, महनाज करेक्ट हो गया, सीमा, एकता जी बच्चों बिल्कुल सही है, सोना, ये आंसर आपका क्या आ जाएगा? पैराडाइज लॉस्ट। तो देखो लाइंस याद कर लेंगे सब बच्चे। Let none admire that riches grow in hell, riches grow in hell, that soul may best deserve the precious bane, है ना। बेन का मतलब क्या होता है? बून होता है बच्चों। बून और बेन दो वर्ड होते हैं। बून होता है वरदान, जबकि बेन होता है आपका कर्स। समझ में आ रही है बात आपको? तो प्रीशियस बेन हो जाएगा, ये कहना चाह रहा है यहाँ पे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं 19, rose like an exhalation with the sound of dulcet symphonies and voices sweet, what rose like an explanation, uh, exhalation, what rose like an exhalation. क्या वो बच्चों एल्यूमिनियम है, पेंडेमोनियम है, रेडियम है? आंसर करेंगे सब बच्चे। हाँ जी, रोज लाइक एन एक्सलेशन जी 19 का बी आंसर दिया है महिमा, बिल्कुल ठीक है। हाँ प्रीशियस बेन बिल्कुल ऑक्सीमोरॉन बन जाएगा एग्जैक्टली। जी रजनी बिल्कुल ठीक है, आरती, किरण बिल्कुल ठीक है बच्चों, सोना करेक्ट हो गया। तो बच्चों ये आंसर जाएगा आपका पेंडिमोनियम। और अगर मैंने आपको पहले ही बताया है तो ठीक है, नहीं तो दोबारा से बताते हैं। पेंडिमोनियम बेसिकली क्या है? घर ऑफ सैटन। ये कौन है बच्चों? घर ऑफ सैटन, सैटन का घर है बेसिकली। सैटन ने आफ्टर फोलन, फोल होने के बाद में इसको अपने घर को बनाया था। तो पेंडिमोनियम बेसिकली हम देखें तो इसका मतलब उपद्रव से भरा हुआ प्लेस, उपद्रव से भरा हुआ, शोरगुल से भरा हुआ प्लेस, तो पेंडिमोनियम कहते हैं उसको। ये किसका घर है? सैटन का घर है। गेटिंग एवरीवन? हाँ, कैपिटल ऑफ हेल एग्जैक्टली। अगले क्वेश्चन पे बच्चों हम आते हैं। We read Paradise Lost as a task, nobody ever wished it longer, who said? किसने कहा? तो किसने कही थी बच्चों ये बात, we read Paradise Lost as a task. हम इसे टास्क की तरह से पढ़ते हैं, हमें लगता है मुश्किल है। Nobody ever wished it longer, किसी ने भी इसको और ज्यादा लंबे समय तक नहीं जा। 20 का सी आप कह रहे हैं, 20 का ए कह रही है रूबी, ओके डॉक्टर जॉनसन।
देखो बच्चों, अगर आप बेन जॉनसन को देखेंगे तो यहाँ पे जॉनसन है, ये आपको याद रखना है, जबकि ऊपर डॉक्टर जॉनसन देखेंगे तो सैमुअल जॉनसन है, जिन्होंने डिक्शनरी लिखी थी, जॉनसन डिक्शनरी। तो ये डॉक्टर जॉनसन आंसर आएगा। तो डॉक्टर जॉनसन ही वो थे जो कहते हैं we read Paradise Lost as a task, nobody ever wished it longer, किसी ने भी इसको और ज्यादा विश नहीं किया। डन बच्चों? हाँ जी बिल्कुल ठीक है, रूबी, एकता करेक्ट हो गया, रजनी आंसर आपका। तो ये आंसर हमारा बच्चों ए जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, George Herbert, Thomas Carew, Robert Herrick, Richard Crashaw, Richard Lovelace, Henry Vaughan and Andrew Marvell are Milton's. ये बच्चों मिल्टन के क्या हैं? सब बच्चे बताएँगे ये मिल्टन के कौन हैं। तो अगर हम देखें तो बच्चों 21 का ए आप कह रहे हैं फ्रेंड्स, ओके सी, रजनी सी का कंटेम्प्रेरीज, ओके रीना भी सी कह रही है, शिवा, सोना, आरती सब बच्चे सी कह रहे हैं। बच्चों सीधी सी बात है, फ्रेंड्स हो सकते हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे कंटेम्प्रेरीज। फ्रेंड्स जरूरी नहीं है वो थे यहाँ पे, एनिमीज भी नहीं थे, लेकिन वो कंटेम्प्रेरीज थे, मतलब इन्हीं के समय पे पैदा हुए थे। कंटेम्प्रेरीज का मीन्स होता है वो लोग जो समकालीन हो, मतलब उसी समय के हों जब हम पैदा हुए थे, तो वो समकालीन कहलाएँगे, कंटेम्प्रेरीज कहलाएँगे। जी बच्चों, तो आंसर हमारा क्या आ जाएगा 21 का सी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों 22। Milton also wrote a Latin poem to express his sorrow on the death of friend Edward King. तो ये कौन सी थी यहाँ पे? आइडेंटिफाइड, एपिथेलियम डेमोनिस, एपिथेलेमेनिया या प्रोथेलेमिन? बताइए सब बच्चे। आंसर हमारा क्या जाएगा 22 का बच्चों, आंसर कीजिए। Milton also wrote a Latin poem to express his sorrow on the death of friend Edward King. Sona A कह रही है, शिवा ए कह रहे हैं, सीमा ए कह रहे हैं, ओके ठीक है। तो क्या आंसर होना चाहिए बच्चों? हाँ जी बिल्कुल सही है बच्चों, ये आंसर ए है, एपि, एपिटैफियम डेमोनिस, एपिटैफियम डेमोनिस। मतलब मैं आपको बता दूँ एडवर्ड किंग पे उन्होंने एक नहीं बल्कि छह छह लिखी थी, है ना। अगर आपको बच्चों बात पता हो, लिसिडेस इन्होंने लिखी थी यहाँ पे, एलिजिया, एलिजिया प्राइमा लिखी थी, एलिजिया प्राइमा है ना, ये सबसे स्टार्टिंग में थी, लिसिडेस थी, एपि, एपिटेफियम डेमोनिस थी। तो देखो कितनी सारी आप यहाँ पे देख सकते हैं। अपने दोस्त एडवर्ड किंग जो इनको कहाँ पे मिला था, जो इनको मिला था बच्चों कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में। करेक्ट बात है कि नहीं? अगले क्वेश्चन पे आते हैं हम। Which one of the following is an attack on the political corruption of the clergy in the English church and a plea for democracy in the structure of the church? तो बताइए बच्चों, रिफॉर्मेशन, रेनेसेंस या फिर ह्यूमनिज्म, इनमें से क्या आंसर जाएगा आपका? जी बिल्कुल सही है रूबी जी, प्रीति ए आंसर कह रहे हैं आप, रिफॉर्मेशन, ओके। सब बच्चे बताएँगे आंसर क्या जाएगा आपका। आंसर आपका बच्चों क्या होगा, रिफॉर्मेशन होगा या फिर कुछ और बनेगा?
हाँ जी, all right, all right, very good, answer कर रहे हैं सब बच्चे, ए आंसर कर रहे हैं 23 का, यानी ऑफ रिफॉर्मेशन। तो ये बिल्कुल करेक्ट है बच्चों। रिफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो रिफॉर्मेशन का मीन्स है कि we wanted reform but through religion, तो रिलीजियस रिफॉर्म हम इसे कह देंगे, रिलीजियस रिफॉर्म, या आप कह दें रिफॉर्म थ्रू रिलीजन, क्योंकि रिलीजन को लोग ज्यादा मानते हैं और रिलीजन से लोग जुड़ भी सकते हैं, तो इसीलिए आंसर है आपका क्या रहेगा यहाँ पर, रिफॉर्मेशन। जी बच्चों बिल्कुल सही है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, which literary pieces shows the superiority of the Presbyterian system of church government. तो कौन सी इनमें से लिटरेरी पीसेज शो करता है सुपीरियरिटी किसकी, Presbyterian system of church government की। आंसर करेंगे सब बच्चे। क्या ये ऑफ प्रेलेटिकल इंप्रूवमेंट है या एपिस्कोपेसी या सैमसन एग्नेस्टीज है बच्चों? 24 का सी आप सैमसन एग्नेस्टीज कह रहे हैं, ओके ठीक है। और बताइए सब बच्चे क्या आंसर बनेगा। देखो बच्चों मैं आपको एक आंसर बता देता हूं, एक बात बता देता हूं कि ये जो यहां पे लिखा है superiority of the Presbyterian, Presbyterian basically किसको हम कहते हैं, हम कहते हैं पार्लियामेंट को। आपको पता है पार्लियामेंटेरियन जो होते हैं, आपने देखा है जिनको हम कहते हैं राउंड हेडेड, मतलब उनके सर जो होते हैं राउंड राउंड से होते हैं, ऐसे होते हैं, ऐसे आप देखेंगे ये पूरा उनका शरीर होता है, ये उनका चेहरा है, तो उनका सर जो है वो राउंड हेडेड होता है, इस तरह से बना होता है राउंड हेडेड, तो इनको राउंड हेडेड को प्रेसबाइटेरियन भी कहते हैं। और बच्चों यही क्या है पार्लियामेंट से, तो इसमें कहता है कि literary piece shows the superiority of the Presbyterian system of the church government. तो ये क्या है, क्योंकि चर्च गवर्नमेंट को शो कर रहा है, तो बच्चों ये क्या है आपका प्रिलेटिकल एपिस्कोपेसी। क्या है आंसर बी, प्रिलेटिकल। प्रिलेटिकल का मीन्स भी क्या होता है बच्चों आपका, इसका मीन्स भी होता है रिलेटेड टू चर्च, चर्च से रिलेटेड। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 25, और ये बच्चों आज का लास्ट क्वेश्चन बनेगा आपका। Animadversion is an attack on a character writer, है ना, animadversion is an attack on a character writer. तो ये कौन है, जोसेफ होल, चौसर, बिशप होल या फिर नन ऑफ दीज। तो आंसर करें सब बच्चे, क्या ये बच्चों बिशप होल है या जोसेफ होल है, कौन है यहाँ पे? रीना सी आंसर कह रही है, रूबी भी सी आंसर कह रही है 25 का, महिमा, सोना, ललिता, रजनी जी, सी, अ, सीमा बिल्कुल ठीक है, विमल सी आंसर जाएगा। तो बच्चों ये आंसर बनेगा आपका सी, बिशप हॉल। तो एनिमेट वर्जन बेसिकली कैसा है, is an attack on a character writer Bishop Hall. Bishop Hall ने बेसिकली क्या किया था, एक वर्क लिखा था जो एक तरह से अटैक था इनके ऊपर, तो बदले में इन्होंने एनिमेट वर्जन को लिखा था। तो बच्चों आज हमने 25 क्वेश्चंस बेस्ड ऑन मिल्टन किए हैं। Hope these would be beneficial for you people. और बहुत अच्छी, ओके थैंक यू शिवा, बहुत अच्छा आप परफॉर्म कर रहे हैं। क्वेश्चंस अभी और नए भी आएंगे, मतलब डिफरेंट क्वेश्चंस भी बनेंगे, तब तक आप इन क्वेश्चंस को लगातार करते रहें। तो शेयर करें बच्चों, सब्सक्राइब करें और इसको लाइक भी करें, है ना, लाइक जरूर करना है। और सबसे बड़ी बात एक और देखेंगे कि अगर आप कोई इंप्रूवमेंट चाहते हैं या फिर कोई और चीज चाहते हैं तो आप बच्चों कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताएं, अपनी फीडबैक जरूर दें। फीडबैक के थ्रू मैं अपने आप को और थोड़ा सा इंप्रूव करने की कोशिश करूंगा, या फिर हम चीजों को यहाँ पे जो भी आपको प्रॉब्लम या समथिंग हो सकती है या some suggestion from you, if you feel like to give some suggestion that is welcome over here. ठीक है बच्चों, तो चलिए जी Shiva, thank you so much, Preeti, Rajni, Seema, Kiran, thank you so much, Ruby. तो कल फिर मिलते हैं बच्चों इसी टाइम सेवन ओ क्लॉक इन द इवनिंग और 8:15 in the morning for the vocabulary. So daily it is going on. Thank you so much. Have a great time.